5.6 गती का तृतिनियम, 3rd law of motion गती का तृतिनियम समझने के लिए आईए एक क्रिया कलाप करें क्रिया कलाप 5 एक स्प्रिंग बैलेंस ए लें तथा उसका इस्थर सिरा दिवाल पर कील से लटका दें स्प्रिंग के मुक्त सिरे को खीचे और लगाए गैबल का मान नोट करिये एक और स्प्रिंग बैलेंस बी को ए से जोड़ें अब ए और बी को एक साथ खीचे और मान नोट करिये आप देखते हैं कि दोनों स्प्रिंग तुलाए एक ही मान दर्शाती हैं क्यों? उपर्युक्त उधारण में Spring Balance B Spring Balance A पर बल लगाता है और दूसरा Spring Balance A Spring Balance B पर समान बल विपरीद दिशा में लगाता है दोनों समान बल दो अलग-अलग वस्तुओं पर कारिख करते हैं जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर विपरीद दिशा में समान बल लगाती है वस्तुओं पर लग रहे इन बलों के जोड़ों को क्रिया प्रतिक्रिया कहा जाता है गति के तीसरे नियम को समझने के लिए चलिए बच्चों हमें क्रिया कलाब करते हैं इस क्रिया कलाब के लिए मेरे पास दो स्प्रिंग बैलेंस है इस दोनों स्प्रिंग बैलेंस को हम A और B का नाम दे लेते हैं और अपने क्रिया कल आपको हम इस spring balance A से शुरू करते हैं। इसके लिए इस spring balance को इस प्रकार से हम रखेंगे और इस पर हम बल लगाएंगे। देखे बच्चों, आपको spring balance में कितना बल दिखाई दे रहा है। एक newton का बल हमें दिख रहा है। ठीक है, तो चलिए अब हम अपने इस दूसरे spring balance B को भी इस spring balance में जोड़ देते हैं। और उसके बाद बल लगाने के प्रक्रिया को दोराते हैं। देखे इस प्रकार हम इस पर भी बल लगा रहे हैं। क्या दिख रहा है आपको? दोनों spring balance में आपको एक newton का बल दिखाई दे रहा है। तो हमने यह पाया कि जब हम बल लगा रहे हैं, तो दोनों ही spring balance में हमें समान बल दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों होता है क्योंकि जब हमने spring balance b में बल लगाया तो वो एक newton का बल आपको spring balance b में दिखा और जो बल spring balance a b पर लगा रहा है वो उसकी विप्रीद दिशा में है और वो भी समान है इसलिए आपको इसमें भी एक newton का बल दिखाई दे रहा है तो जब भी कोई वस्तू दूसरी वस्तू पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तू भी पहली वस्तू पर बल लगाती है और बल के इन ही जोड़ों को हम क्रिया और प्रतिक्रिया कहते हैं गती का तीसरा नियम भी यह कहता है कि प्रते क्रिया की बराबर लेकिन विप्रीद प्र प्रतिक्रिया होती है। उससे त्वरण उत्पन होता है। क्योंकि दोनों वस्तों का द्रविमान एक सा नहीं होता। हमारे धकेलने से प्रित्वी पीछे की ओर चलना शुरू नहीं करती। किन्तु हमें आगे की ओर जरूर त्वरण से गति मिल जाती है। यदि A वस्तु B वस्तु पर F1 बल लगाए और B वस्तु A वस्तु पर F2 बल लगाए तो गति के त्रितिनियम के अनुसार F1 एक्वल टू माइनस F2। यहाँ रिणात्मक चिन यह दर्शाता है कि बल F2 की दिशा F1 के विप्रीथ है। गति का प्रथम इवं दूतिनियम एक ही वस्तु पर लागू होता है। क्रिया प्रतिक्रिया वे बल दर्शाती हैं जो एक ही समय पर दो अलग-अलग वस्तु पर कारे करती हैं। झाल